एलो फ्रेंड्स, आज जो हम मूवी करने वाले हैं, एक सिरियल किलर मिस्ट्री है इसका नाम है एज, ये कोरियन मूवी है ये एक ऐसी मिस्ट्री है, जो आपको लास्ट तक कुछ भी समझ मिने आएगी लास्ट में जो ट्विस्ट है, ये भी बहुत ही खतरनाक है अगर आपको Hollywood की 7 movie की तरह Serial Killer Mystery Movies पसन है तो इस वीडियो को last तक देखना तो चलिए शुरू करते है Movie स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कच्रा डंब करने वालों को body कच्रे में मिलती है Detective Kim जब वहाँ जा रही होती है तब उसे नया एक officer जोइन करता है इन्वेस्टेट कर रहे होते है तो भी और एक छोटे से बच्ची की body भी होने मिल जाती है इस बच्ची की जो cord है या भी उसको ही लगी हुई है अब डॉक्टर body की investigation कर रहे होते है जब ये डॉक्टर से बुशते हैं तो डॉक्टर कहते हैं कि ये death pregnancy की वज़े से हो सकती है पर अभी तक ये sure नहीं है next scene में हम देखते हैं कि एक लड़की बस से जा रहे होती है बस अब stop पर आ जाती है सब लोग चले जाते हैं पर ये वहाँ से उठती नहीं बस का driver जब देखता है तो उसका murder हो चुका होता है अब हम देखते हैं कि डिटेक्टिव कीम और कैंग ये दोनों crime scene में पहुँच गए है यहां कर वो देखते हैं तो लड़की के पेट फाड़ा होता है crime scene ये पुरा जासते हैं और इसके बाद कीम अब इसके investigation में लग जाती है next day सब डिटेक्टिव की meeting हो रहे होती है तो किम इन सब को brief करती है किम कहती है कि हमें दो murderous मिले है पहला murder जो था एक pregnant lady का था और ये जो थी इसका abortion हो चुका था एक serial killer का pattern है जो serial killer था इन दोनों को नहीं जानदा था ये भी इसने established किया है ये कहती है कि ऐसा है serial killer हुआ करता था और अब वो जेल में है इसका नाम होता है शीन same pattern अब follow हो रहा है इस pattern में पहले pregnant lady फिर abortion वाले और इसके बाद एक लड़की का monitor होने वाला है जिसका ear cut off होगा अब हम देखते हैं किम और कैंग ये दोनों serial killer से मिलने के लिए जाने वाले होते है किम इस serial killer से मिलने पाती क्योंकि इसका जो husband था इस serial killer की investigation कर रहा था तब ये pressure सहन नहीं कर पाया और उसने suicide कर ली थी किम इस serial killer को देखना सहन नहीं कर पाएगी कैंग शीन से मिलने के लिए जाता है शीन को उसकी file पढ़कर सुनाता है शीन ना actual में six murders किये थे जब छटा murder उसने किया था तो body उसने bank में डाली और खुद police station में चला गया था कैंग उसे धमकाता है कि जल्दी से मुझे बता दो ये किया किसने है शीन कैंग से कहता है कि तुमारी body और soul से heart तक जाने वाला sound क्या कभी तुमें सुना है ये एक बड़े से hole की तरह होता है कैंग शीन जो कह रहा है इसमें interested नहीं होता उसे सब crime scene की photos दिखाता है शीन कहता है कि मुझे इनकी चीखे सुनाई दे रही है ये बोलता है कि जब ये लोग मर रहे होते इनने सब को सही सही दिखाई दे रहा होता है इसमें एक piece होता है शीन कैंग को कहता है कि तुम अब monster को पकड़ने जा रहे हो ध्यान रखना कि तुम खुद monster न बन जाओ कैंग फिर यहाँ से चला जाता है जो serial killer है इसी ये भी पता होता है कि किम यहाँ इस room में नहीं है पर ये सब वो सुन रही है ये बहुत ही smart होता है अब कैंग और किम को कोई भी evidence नहीं मिला है तो अब Shane यानि कि serial killer इसके psychologist के पास सुझाते है इस psychologist से वो files के गरा मांग रहे होते है ये psychologist कहीती है कि वो मेरा patient था वो कोई भी trouble में आ सके ऐसा भी कुछ भी करने नहीं वाली ये वो secret रगने वाली होती है क्यांग कहता है कि अगर तुम ऐसा करोगी तो और भी लोग खत्रे में हो सकते है पर ये बानने वाली नहीं होती ये जब psychology से पूछते है कि उसने ऐसा क्यों किया होगा वो कहीती है कि वो बहुत ही raceless हुआ करता था जब वो लोग को मारता था तब उसे अच्छा लगता था अब वो जेल में है तो वही उसे आफ फील होता होगा अब ये दोनों वहां से चले जाते है करी रहे होते है तब और एक murder इने मिल जाता है शीन जिस pattern में murder करता था इसी pattern में ये हो रहे है ये अब इस सब में एक logic ढूणना चाते है जब ये pattern ढूणते है तो मैंने पता चलता है ये जो सब लड़किया थी AQ hospital में अपना check up करवाने के लिए गई थी hospital staff से ये बात करते तो मैंने बता चलता है कि वहाँ एक आत्मी काम करता था जिसने अभी अभी resign कर दिया है ये जो आत्मी था इसके भी previous crime के record है अब हम next time में देखते है कि जिस आत्मी का जिकर हो रहा था जिसने hospital से अभ resign कर दिया है उसके घर पर कैंग आ जाता है जब ये आदमी अपने घर पहुचता है तो वहाँ से भागने लग जाता है कैंग भी इसका बीचा करता है भागते भागते ये कलब में आ जाता है कलब में आने के बाद इसे कोई पकण ना सके इसलिए एक चाको लेता है और लड़की के गले पर लगाता है कैंग शान्त हो जाता है फिर भी इस लड़की को मार कर वह भाग रहा होता है कैंग इस पर बहुत सारी गोलिया चलाता है जब इसे hospital में भरती करवा जाता है तो एक कोमा में चला गया होता है यह अब hospital में काम करने वाले और जो पुराने serial killer यानि की शीन इन दोनों में connection मनाते है यह दोनों एक ही prison में थे यानि कि एक दूसरे को जानते थे यह जो murder हो रहे थे यह शीन नहीं करवाए है ऐसा हो सकता है कैंग अब फिर से शीन से मिलने के लिए जाता है वो कहता है कि तुमारी जो सब चाल थी अब वो खतम हो चुकी है शीन के pattern में जो next murder होने वाला था तो उसमें हाथ की ring missing थी अब वो murder हो नहीं पाएगा तो कैंग वो ring लेकर आता है शीन को वो चीड़ा रहा होता है शीन उसे कहता है कि तुम इस murder से attached हो रहे हो attachment हमसे बहुत सारे बुरे काम करवाती है ये ring शीन लेता है और इससे खेलने लग जाता है शीन कैंग से कहता है हमारे body में जो blood है अगर वो dirty है तो इससे कोई भी बदल नहीं सकता लोग heaven के बारे में बात करते है price cheat के बारे में बात करते है पर ये कोई कर नहीं सकता कैंग उठ जाता है शीन की collar बगड़ता है पर उसे मारता नहीं अम next scene में हम देखते है कि सब officers की meeting चल रही होती है connection अभी हमने बनाया नहीं है वो सस्वें उसमें एक दूसरे से मिले थे या नहीं यह हमें पता नहीं है हमें और भी इसकी investigation करनी चाहिए इनके boss को नहीं लगता कि इस पर जाते investigation करनी चाहिए किम को भी यहीं लगता है अभी case burn करने वाले होते है इस पर कैंग बहुत ही चिर जाता है यह था है कि आप में नोकरी छोड़ देने वाला हो यह frustrated हो चुका होता है कैंग का friend उसे संभालता है और एक बार में लेकर आता है थोड़ी देरे में किम भी वहाँ पहुच जाती है कैंग उसे कहता है कि आपने आपको तुम बहुत ही smart समझती हो वो case के बार में उसे कहता है किम कहती है और भी serial killer है जिने आप में पकड़ना है बहुत सारे लोग कि हम अभी भी जान बजा सकते है हम अगर stream के पीछे ही पड़े रहे तो सही से काव नहीं कर पाएंगे अब next दिन हम देखते है कि psychiatrist कैंग से मिलने के लिए आती है उसे बहुत सारे questions होते है पर कैंग इसे नहीं देने वाला होता कैंग उसे जाते जाते कहे कर जाता है अगर तुम इस case के पास मुझे दिखी तुमें तुम पर भी शक कर सकता हो तुम भी टरवल में आ सकती हो अब next scene में हम देखते है रिएक्टिव को एक जगा की tip मिलने होती है वहाँ वह surveillance वगेरा रख रहे होती है तब भी उन्हें एक बड़ा सा sound आता है जो वहाँ देखने के लिए जाते है वहाँ और एक murder हो चुका होता है शिंग जिस तरह से murder करता था उसी तरीके से इस murder में भी अब ring missing है किम जब देखने के लिए जाती है तो नीची उसे कुछ shadow दिखती है इसका पीछाओ करती है तो वहाँ कैंग ही होता है कैंग भी इस serial killer के पीछे पढ़ा था और इसमें वह ज़रा injured हो चुका है कैंग को अब ज़्यादा कुछ याद नहीं है कैंग ज़र नेज़ दिन पुलिस station में होता है तो एक criminal से मिलने के लिए उसकी wife आयो होती है पर इक criminal उसे मार रहा होता है कैंग फिर उस औरत को बचाता है और लेकर जाता है इसके बाद इसी औरत के साथ ये खाना खा रहा है ये हमें दिखता है जब कैंग और किम इन्ने station कर रहे होते जब serial killer की hearing चल रही थी वहाँ जो भी सब लोग आये थे इन सब की वो लिस निकालते इसमें common कोन था ये वो देख रहे होते कुछ साथाट लोगों के नाम यहाँ उभर कराते इन सब के वो criminal records निकालते है इसमें एक आदमी हो देखते तो कैंग इसे पहचान लेता है कैंग कहता है कि murder के आसपास मैंने इस आदमी को देखा था इस आदमी का पता वेगरा निकालते है और उसके apartment पर team लेकर जाते है जब वो apartment में घुषते है तो वहाँ खून से dates लिखी हुई होती है जिस dates पर ये खून होते है ये वो dates होती है अब किम इसमें pattern बना लेती है ये फेड से होने वाला है और ये किस date पर होने वाला है ये उसे पता है ये serial killer से बुछती है इन छे लड़कियों को तुमने मारा था क्या इसी तरह से और भी किसी को तुमने मारा है ये कह रहा होता है ये छोटे बच्चे जिस तरह से कुछ भी चीजों से खेलते है और ये तोड़ दे थे उसी तरह से वो ये सब करता है किसी को मारना ये उसे गलत नहीं लगता ये उसे pure instinct लगती है किम कहती है कि छोटे बच्चे किसी को हट नहीं करते शिन कहता है कि मैं भी लोग को हट नहीं करता जब मैं उन्हें मारता हूँ तो एक अच्छे प्लेस पर वो चले जाते है मैं उन्हें free कर डालता हूँ ये जाते जाते वीश करता है इसे लगता है कि कभी वो इससे बहार मिल सके इसके बाद हम देते हैं कि कैंग और किम बीच पर आय हुए होते कैंग अपनी मदर की स्टोरी सुना रहा होता है कैंग की मदर प्रोस्ट्रूट थी ये अपनी मदर को सिस्टर बुलाया करता था ये उसकी मदर है ये वो सबसे चुपा कर रखते थे क्योंकि इसकी मदर ट्रवल में आ सकती थी ये केता है कि जब हम दोनों बीच पर आते थे तो मेरी मदर मुझे सच्टूज में दिखाई देती थी वो जैसी थी वैसे मैं उसे देख पाता था अब इसकी मदर मर चुकी है अब और एक डेट आ चुकी होती है जिस पर मर्डर होने वाला होता है ये साइकाट्रिस का इन सबसे कुछ ना कुछ तो लेना देना है अब साइकाट्रिस का ये पीछा करते है अजानक से साइकाट्रिस गायब हो जाती है कैंग फिर से उसी आदमी को देखता है जिसे वो हर क्राइम सिन पर देखता है इसके पीछे वो भागता है पर इसको spot नहीं कर पाता किम साइकेर्ट्रिस को ढूंड लेती है और साइकेर्ट्रिस का एक लेक्चर होता है इस लेक्चर में उसके पीछे-पीछे को पोच जाती है थोड़े टाइम में कैंग भी वहाँ जाता है लेक्चर होने के बाद ये वहाँ से जा रही होती है तो गाड़ी में ये दोनों इसका पीछा करते है ये उसका पीछा करते करते ट्राफिक में अड़क जाते है ये साइकेर्ट्रिस एक जगा पर जाती है कैंग पैदली इसका पीछा करने लग जाता है और इसके गाड़ी को spot कर लेता है किम थोड़ी देर में वहाँ पोच जाती है वहाँ देखती है तो साइकेट्रिस मर कर पड़ी हुई होती है इस पर भी वार हो जाता है और ये भी इंजोर्ड हो जाती है थोड़ी दिर में कैंग भी वहाँ इंजोर्ड होको पड़ा होता है जब वो होश में आता है तो उसे लगता है कि ये दोनों मर चुकी है पर किम जिन्दा होती है साइकेटरिस्ट अब मर चुकी है तो शीन की फाइल जो साइकेटरिस के पास थी ये वो लेकर आते है जब वो टेप लगाते है तो साइकेटरिस्ट शीन के बारे में कह रही होती है ये कह दिये कि शीन की मदर ने अबोर्शन करवाया था अबोर्शन करते वक्त कभी-कभी तीन महिने का अगर ये अबोर्शन होगा पर शिन इस abortion से बच गया था बचपन से ही और्टों के ब्रथी इसी घिन थी इसी वज़े से यह सब murder उसने किये थे यह जब यह देख रहे होते है तो इनका बॉस वहात है यह कहता है कि शिन को अब उन्होंने फासी दे दी है कैंग कहता है कि क्या उसने मरने से पहले क्या कुछ बोला था उन काफिसर कहता है कि वो खेह रहा था कि मैंने अपनी मदर को मार दिया है कैंग और केम दोनों बाहर बेटे होते हैं किम कैंग से खेती है कि कभी-कभी मुझे रखता है कि मेरा husband अगर मेरी जगा होता तो वो क्या करता ये अपनी husband को बहुत जादा मिस करती है अब next scene में हम देखते है कि एक डिरीक्ट्व फिगर आउट करता है psychiatrist से मिलने के लिए और एक patient आता था वो शिन के hearing में भी आया था ये वही है जो कैंग को दिखता रहता है इसने आपना नाम जेंज कर दिया था इसी वज़े से इसे spot नहीं कर पाए जिस basement में ये psychologist मरी थी इसी basement का ये owner है इसका और एक घर है अब इसे पकड़ने के लिए ये सब वहाँ पोच जाते है जब वो यहाँ पोचते है तो यही वो बेठा हुआ होता है इन सब के सामने ये suicide कर लेता है इसने ही ये सब crime किये थे इन सब के सबूत इसके घर में इने मिल जाते है अब जो real serial killer था इसके बारे में इने पता चल चुका है तो एक case बान हो जाता है इससे पहले एक city डिरिक्टू कैंग को भीज़वाता है ये अब डिरिक्टू कैंग को मिल चुकी है कैंग पुलिस टेशन से गाड़ी में निकल जाता है किंग के पास उसका एक cover कराता है कि अब तुमारे husband को शान्ती मिलेगी उसके जो कुई नगार थे जेनको वो पकरना चाता था अब वो सब मर चुकी है किंग अभी भी मर्डर के जो फाइल्स होते है इसे ही देख रहे होती है वहाँ पर एक अलग चीज़ वो नोटिस कर दिये के थी कि एक मर्डर जहां हुआ था वहाँ पर दीन फूट्प्रिंस होने चाहिए थे एक मर्डर के मेरे ordered it to कैंग के और वहाँ दो ही थे इसका मतलब है वहाँ सीरेल किलर था ही नहीं कैंग ने एक मर्डर किया हो सकता है यह जाकर कैंग के फोन रिकॉर्ड्स निकलवा थी है इन फोन रिकॉर्स में वो देखती है तो कैंग को मर्डर होने से पहले हवेशा फोन आया करता था और ये सीरेल गिलर का ही था किम को अब शक जाता है और पहला हॉस्पिटल का जो स्टाप था जो मर्डर कर रहा था इसके पास उसे मिलने के लिए जाती है अब ये कोमा से बहार आ चुका है और उसके डॉक्टर से बात करती है डॉक्टर कहते है कि एक हिपनोटाइस स्टेट में था ये जो सब कर रहा था इसके कंट्रोल के बाहर था अब कि इनको पता चल जाता है कि शीन ने इसे हिपनोटाइस किया था शीन ने इस आदमी के माइन में सब कुछ इंफोर्मेशन भर दी थी जब भी शीन को लगता था कि अब मर्डर होना चाहिए तो इसके माइन में ये कुछ ट्रिकर लगा देता था ये जो ट्रिकर होते थे कोई भी हो सकता है जब फोन की रिंग बचती थी तो जो इसका विक्टीम है इसका सबकॉंचियस मैं ट्रिगर हो जाता था अब जिसे वो चाहिए उसे मार कराता था किम अब फिगर आउट करती है कि यही चीज कैंग के साथ भी हुई थी क्योंकि मर्डर होने के पहले कैंग को कौल आता था और इसके बाद मर्डर होते थे शिंग को मिलने के लिए जो भी सब जाते थे वो सब इस तरह से हिप्नोटाइज हो जाते थे हमने मुवी में देखा है कैंग जब शिंग से मिलने के लिए जाता है तो अपने साथ एक रिंग लेकर जाता है शिंग उस रिंग से खेल रहा होता है इस ring से ही वो इसे hypnotize कर देता है कैंग को अब एक CD मिली है ये CD जब वो लगाता है तो कैंग फिर से trigger हो जाता है वो जाकर एक औरत का murder कर कराता है कींग भी कैंग की location निकालती है वो C के पास ही होता है वहाँ जाकर वो देखती है वहाँ जाकर एक औरत का उसने murder कर दिया है शीन ने मरने से पहले कहा था कि मैंने अपनी mother को भी मार दिया है अब कैंग ने जिस औरत को मारा है ये शीन की mother ही थी जब कींग वहाँ पोच्टी है तो कैंग को पश्टा हो रहा होता है वो अपने आपको गन चलाने वाला होता है पर वो चला नहीं पाता शीन ने कैंग से कहा था कि murder solve करते करते तुम ही monster मत बन जाना तो यही अब हुआ है कैंग खुद ही monster बन चुका है किं कैंग की गन लेती है और कैंग को ही मार डालती है किं का हजबन भी शीन की ही investation कर रहा था शीन ने उसे भी hypnotize किया था इसी वज़े से किं के हजबन ने अपने आपको मार दिया था अगर कैंग जिन्दा रहता तो शीन ने अभी उसके मायन में और क्या feed किया है यह किसी को पता नहीं है कैंग और भी murder कर सकता था इसलिए किं अब उसे मार दिती है किं को बहुत ही पच्टा होता है और वो रोने लग जाती है इस case में लास्ता को कुछ भी कर नहीं पाई यही इस movie की बहुत ही sad ending हो जाती है इस movie के title का यानि age का meaning hypnotism से था तो इस movie का जो suspense है यानि hypnotism इसका initial इन लोगों ने इस movie का नाम दिया है इस movie का नाम भी brilliantly रखा है अगर आप को वीडियो अच लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस movie लेकर आता है तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबान में मत भूलिये हम फिर से मेलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खयाल रखिये